Hello and welcome to our channel Study Now DSL. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट संख्या एक, जिसके अंतर्गत आप पचहत्तर सवाल देखेंगे, जिसमें gk, gs और current अफेयर से जुड़े सवाल होंगे। साथ ही साथ आप उनके सॉल्यूशन भी देखेंगे, यानी कि हल भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल होगा, पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? आपके ऑप्शंस होंगे, ऑप्शन नंबर ए सिक्के, ऑप्शन नंबर बी शिलालेख, ऑप्शन नंबर सी मंदिर, ऑप्शन नंबर डी पक्षी। जवाब आपका होगा ऑप्शन नंबर बी शिलालेख। आपको बता दें कि पुरालेख शास्त्र लेख के रूप में पुरालेखों या अभिलेखों तथा शिलालेखों का अध्ययन है। यह आलेखों की पहचान करने, उनके अर्थ को स्पष्ट करने, तारीखों एवं संस्कृति संदर्भों के अनुसार उनके प्रयोग को वर्गीकृत करने और लेख तथा लेखकों के विषय में निष्कर्ष निकालने वाला विज्ञान है। पुरालेख शास्त्र विधि का प्रयोग करने वाला व्यक्ति पुरालेख शास्त्री कहलाता है। सवाल नंबर दूसरा होगा, महिला एकल ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 किसने जीता? आपके ऑप्शंस होंगे Ashleigh Barty, Danielle Collins, Serena Williams, Naomi Osaka. इसका आंसर होगा option number A Ashleigh Barty. Australia की एशले बार्टी ने डेनियल कोलिंस को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 का खिताब अपने नाम किया। ये अभी विश्व की नंबर एक महिला खिलाड़ी हैं। तीसरा नंबर सवाल होगा, निम्न में से भारत का कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहां पर भूकंप आने की संभावना सबसे अधिक होती है? ऑप्शंस होंगे आपके ऑप्शंस नंबर ए हैं दक्षिण, जिसे आप दक्कन कहते हैं, उस दक्कन का पठार। ऑप्शन नंबर बी है गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी। ऑप्शन नंबर सी है उत्तरी भारत का मैदानी क्षेत्र। ऑप्शन नंबर डी है पश्चिमी घाट। आपके जवाब होंगे option number B Ganga Brahmaputra घाटी। आपको बता दें गंगा ब्रह्मपुत्र द्रोणी, जिसे आप घाटी कहते हैं या द्रोणी कहिए, एक ही बात है। गंगा ब्रह्मपुत्र द्रोणी भूकंप के अधिक जोखिम वाले क्षेत्र के अंतर्गत आती है। यह द्रोणी सर्वाधिक जोखिम वाले उन पांच क्षेत्रों के अंतर्गत आती है जहां भूकंप की तीव्रता एम एस के नाइन या इससे अधिक है। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि भारतीय प्लेट इससे अधिक है।
भारतीय जो विशेषज्ञों की जो चेतावनी है ना, वो है कि भारतीय प्लेट की जो ऊर्ध्वगामी गति है उसको संचित ऊर्जा के उत्सर्जन हेतु हिमालय के दक्षिणी पार्श्व भाग के पिछले कई शताब्दियों से सक्रिय न होने के कारण गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान में लाखों लोगों के जीवन को खतरा हो सकता है। सवाल नंबर है चौथा, बिहार बजट 2022 किसने पेश किया? आपके ऑप्शंस होंगे option number A Ashwini Choubey, दूसरा Nityanand Rai, option number C Tarkishore Prasad, option number D Shahnawaz Hussain. आपके जवाब होंगे ऑप्शन नंबर सी तारकिशोर प्रसाद। आपको बताते चले, बिहार विधानमंडल में 28 फरवरी 2022 को राज्य का आम बजट उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद के द्वारा पेश किया गया। सवाल नंबर पाँच होगा, अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्र प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस होंगे एक मई, तीन मई, बाईस मई, ग्यारह मई। आपका जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी तीन मई। बताते चलें कि अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन सॉरी इक्यानवे में यूनेस्को और संयुक्त राष्ट्र के जन सूचना विभाग ने मिलकर लिया था। 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में यूनेस्को और संयुक्त राष्ट्र के जन सूचना विभाग, इन दोनों के द्वारा मिलाकर लिया गया था। चलते हैं सवाल नंबर छठा होगा, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसका एक का क्षेत्र अधिकार है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? आपके ऑप्शंस होंगे आंध्र प्रदेश, कोलकाता, मद्रास और उड़ीसा। जवाब होगा छठा का बी नंबर ऑप्शन। छठा का बी नंबर ऑप्शन होगा आपका कोलकाता। बताते चले, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर कोलकाता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है। कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ बासठ में हुई थी। कोलकाता उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ बासठ में। इस न्यायालय का खंडपीठ पोर्ट ब्लेयर में स्थित है, हेडक्वार्टर बोल सकते हैं आप।
वर्तमान में सात ऐसे उच्च न्यायालय हैं जिनकी अधिकारिता एक से अधिक राज्यों और संघों के पास है। वर्तमान समय में ऐसे सात उच्च न्यायालय हैं जो एक से अधिक क्षेत्रों को देख रहे हैं। उनमें से कौन-कौन से हैं भाई? तो कोलकाता उच्च न्यायालय है, केरल उच्च न्यायालय है, मद्रास जिसे आप चेन्नई कहते हैं वहाँ का उच्च न्यायालय है, केरल उच्च न्यायालय है, गुवाहाटी का उच्च न्यायालय है, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय है और जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय है। ठीक है, चलते हैं सातवां नंबर सवाल पर। निम्नलिखित का मिलान करना है। यहाँ आप देख सकते हैं मिलान करना है। एक तरफ दिया गया है ट्रॉफी और कप और दूसरे तरफ दिया गया है खेल। ट्रॉफी और कप के तरफ ईरानी ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी और अजलान शाह कप दिया हुआ है। इसके ऑप्शंस जिनसे आपको मिलान करना है वो दिए हैं फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी। बताना है कौन सा खेल किस ट्रॉफी से संबंधित है। ठीक है, आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो ऑप्शन नंबर होगा वो होगा बी नंबर का। ठीक है, बी नंबर यानी पहले का बी, यानी जो आपका ईरानी ट्रॉफी संबंधित है वो क्रिकेट से संबंधित है। दूसरे का ए संतोष ट्रॉफी जो संबंधित है वो फुटबॉल से संबंधित है। तीसरे का सी यानी कि अजलान शाह जो कप है वो हॉकी से संबंधित है, यानी कि हॉकी के लिए खेला जाता है। आपको बताते चले कि ईरानी कप रणजी ट्रॉफी के 25 वर्ष पूरे होने के अवसर पर वर्ष उन्नीस सौ उनसठ साठ के सत्र के दौरान आरंभ हुआ एक क्रिकेट टूर्नामेंट है। संतोष ट्रॉफी भारत के सरकारी संस्थानों और राज्यों के क्षेत्रीय संघों के मध्य खेली जाने वाली एक नॉकआउट फुटबॉल प्रतियोगिता है। अजलान शाह कप प्रतिवर्ष मलेशिया में आयोजित होने वाली पुरुषों की अंतर्राष्ट्रीय फील्ड हॉकी प्रतियोगिता है। चलते हैं अगले सवाल पर। सवाल नंबर आठ होगा, खेल नृत्य रूप थोड़ा का संबंध किस राज्य से है? आपके ऑप्शंस होंगे सिक्किम, आंध्र प्रदेश, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश। आठ का ऑप्शन नंबर होगा डी, आंसर हो जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश। आपको बताते चले, थोड़ा हिमाचल प्रदेश का एक प्रभावशाली मार्शल आर्ट सह नृत्य है। यह तीरंदाजी के खेल के समान है जिसमें लक्ष्य जो है वो नृत्य करता हुआ मानव होता है। पासा और साधा नामक दो टीम के बीच यह खेल खेला जाता है जो खुद को पांडवों और कौरवों के वंशज के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अगला सवाल होगा, अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस होंगे 10 मई, 12 अप्रैल, 20 अप्रैल, 2 मई। आपके आंसर्स होंगे डी नंबर 2 मई।
बताते चले, हर साल अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी डे, वर्ष में दो बार मनाया जाता है। एक बार 26 सितंबर को, दूसरा 2 मई को। इस दिन खगोलीय संस्थान, प्लेनेटेरियम, संग्रहालय विभिन्न गतिविधियों का आयोजन करते हैं और खगोल विज्ञान की दुनिया के बारे में जागरूकता फैलाते हैं। पहला अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस, पहला जो है अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस 1973 में मनाया गया था। चलते हैं 10 नंबर सवाल पर। युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? ऑप्शन होंगे फ्रांस, संयुक्त राज्य अमेरिका जिसे आप यूएसए के भी नाम से जानते हैं, रूस और जापान। ऑप्शन होंगे बी, ये आपका आंसर होगा। संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ भारत का जो युद्ध अभ्यास होता है ये एक सैन्य अभ्यास होता है जिसका नाम युद्ध अभ्यास। आपको बताते चले कि युद्ध अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इस संयुक्त अभ्यास का 16वां संस्करण 8 फरवरी से शुरू हुआ। राजस्थान की महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में इसका समापन समारोह हुआ। 11 नंबर सवाल होगा, सड़सठवें नेशनल अवार्ड समारोह में निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म के अवार्ड से सम्मानित किया गया? ऑप्शन होंगे हिंदी मीडियम, छिछोड़े, मणिकर्णिका या मिट्टी। 11 का जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी यानी छिछोड़े। सड़सठवें जी नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा हो गई है। 2019 के लिए दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की फिल्म छिछोड़े को बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड मिला है। सवाल नंबर 12 होगा, 1876 में कोलकाता में किसके द्वारा इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की गई थी? आपके ऑप्शंस होंगे बदरुद्दीन तैयब जी, बीके चिपलंकर, आनंद मोहन बोस, शिशिर कुमार घोष। आपके ऑप्शन जो है इसी प्रकार से हैं। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी आनंद मोहन बोस जो थे वो 1876 में कोलकाता में इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की थी। बताते चले, इंडियन नेशनल एसोसिएशन जिसे इंडियन एसोसिएशन के नाम से भी जाना जाता है, 1876 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस द्वारा ब्रिटिश भारत में स्थापित पहला राष्ट्रवादी संगठन जो था, यह स्वतंत्रता के लिए भारत की आकांक्षाओं के लिए एक महत्वपूर्ण मंच बन गया। बाद में इसका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विलय हो गया।
तेरह नंबर सवाल होगा, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्न में से कौन भावी बुद्ध है जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे? अवलोकितेश्वर, लोकेश्वर, मैत्रेय और पद्मपाणि, ये आपके ऑप्शंस हैं। जवाब होंगे तेरह नंबर के सी नंबर ऑप्शन यानी मैत्रेय। बताते चले, बौद्ध दर्शन के अनुसार यह सृष्टि विभिन्न चक्रों में विभाजित है। इसमें एक बुद्ध चक्र होता है जो दूसरा शून्य चक्र। इस दर्शनों में बुद्ध के विभिन्न अवतारों का वर्णन देखने को मिलता है। बुद्ध ने अपने चार अवतारों में अभी तक उपदेश दिए हैं। बुद्ध के विभिन्न अवतार चक्रकचंदा, कनक मुनि, कश्यप, शाक्य मुनि, मैत्रेय जो आने वाले हैं बुद्ध, वो इनका है। अगला सवाल होगा आपका, गौतम बुद्ध अपना पहला उपदेश कहाँ दिए थे? चौदह नंबर सवाल है। आंसर से पहले ऑप्शन बता दें, वैशाली, कौशाम्बी, सारनाथ और पावापुरी में से आपको बताने हैं। तो इसके ऑप्शन होंगे ऑप्शन नंबर सी यानी सारनाथ। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। ठीक है, आपको बताते चलें कि बौद्ध धर्म के में बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को धर्मचक्र परिवर्तन कहते हैं। बुद्ध ने 35 वर्ष की आयु में ज्ञान प्राप्ति की तथा अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। पंद्रह नंबर सवाल होगा, अशोकाराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शंस होंगे वैशाली, पाटलिपुत्र, कौशाम्बी, श्रावस्ती। पंद्रह के आंसर होंगे ऑप्शन नंबर बी पाटलिपुत्र। आपको बताते चले कि अशोकारामा विहार पाटलिपुत्र में स्थित है। इसका निर्माण अशोक ने करवाया था। यह बिहार का निर्माण, सॉरी, इस विहार का निर्माण इंद्रगुप्त नामक थेर भिक्षु के निरीक्षण में हुआ था। थेर नाम के एक भिक्षु हुए, इन्हीं के निरीक्षण में यह हुआ था। अगला जो सवाल होगा सोलह नंबर, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? तो आपको ऑप्शन जो है वो है Diaz, Vasco da Gama, Almeida या अल्बुकर्क। सोलह नंबर का ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर।
अल्मीडा। ठीक है, आपको बताते चलें कि पुर्तगीजों का पहला गवर्नर वायसराय जो था डी अल्मीडा था। ठीक है, पुर्तगीज को ही पुर्तगाली कहते हैं, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो इनका जो पहला वायसराय हुआ अल्मीडा हुआ, जिसने 1505 से 1509 ईस्वी तक अपने पद का का, पर कार्य किया। उसने कुछ किले जैसे अजानीवा, कीवा, बेसिन एवं कोचीन में निर्मित कुछ किले जैसे अजाविवा, कीवा, बेसिन और कोचीन में निर्मित कुछ किले भी बनवा लिए थे। इसने मिस्र, तुर्की और बेगड़ा की सेना के साथ संघर्ष किया तथा उन्नीस सौ सॉरी पंद्रह सौ नौ ईस्वी में इन तीनों शक्तियों को पराजित कर दिया और इसी के साथ उड़मुज पर पुर्तगीजों का कब्जा हो गया। पुर्तगीज गवर्नरों की नियुक्ति तीन वर्षों के लिए की जाती थी। उस समय की बात है, कब की? 1505 की बात है। सत्रह नंबर सवाल होगा, महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन होंगे अमृतसर, पटियाला, लाहौर या कपूरथला। जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, लाहौर। बताते चले, रंजीत सिंह ने जमान शाह की अनुमति से सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लाहौर पर कब्जा किया और उसे अपनी राजनीतिक राजधानी बनाया। इस विजय के परिणाम स्वरूप रंजीत सिंह की प्रतिष्ठा में काफ़ी वृद्धि हुई। 1805 ईस्वी में भंगी मिसल से अमृतसर छीन लिया और उसे अपनी धार्मिक राजधानी बनाया। 18 नंबर सवाल होगा, नीचे दिए गए एक कूट से निम्नलिखित पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए सही व्यवस्थिगत अनुक्रम चुनिए। आपको दिया गया है सतमाला पहाड़ी, कैमूर पहाड़ी, पीर पंजाल श्रेणी, नागा पहाड़ी। ठीक है, आपको ये इस प्रकार से अरेंज करना है कि जैसे दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए जो पहाड़ियां हैं, इसके ऑप्शन जो हैं आप देख ही लिए हैं। आंसर होगा इसका B number option. B number जो ऑप्शन होगा, सबसे पहले सबसे उत्तर, दक्षिण से उत्तर की ओर आना है तो सबसे दक्षिण में जो होगा सतमाला होगा, उसके बाद कैमूर होगा, उसके बाद नागा होगा और सबसे जो उत्तर में होगा वो हो जाएगा पीर पंजाल। 19 नंबर सवाल है। अच्छा, 18 के बारे में आपको कुछ बता दें। 18 नंबर सवाल का कुछ discussion आपको दे देते हैं। कहा गया है कि सतमाला की जो पहाड़ी है वह महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है, जो पश्चिम घाट पर्वत समूह का एक भाग है।
पीर पंजाल श्रेणी मुख्यतः जम्मू कश्मीर में स्थित लघु हिमालय के विस्तार को कहते हैं। नागा पहाड़ियाँ भारत एवं म्यांमार सीमा पर पूर्वांचल की पहाड़ी में स्थित है, जिसकी सर्वोच्च चोटी सारामती 3826 मीटर है। वो पूर्वांचल पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है। 19 नंबर का सवाल देखते हैं। 19 नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित तो होती है? ऑप्शन होंगे कृष्णा, गोदावरी, तापी या कावेरी। आपका जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तापी। बता दें, ताप्ती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई शहर के निकट सतपुड़ा पहाड़ी है, जो 724 किलोमीटर लंबे मार्ग का अनुसरण करती हुई मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात से प्रवाहित होकर गुजरात के सूरत नगर के निकट खंभात की खाड़ी, जो कि अरब सागर से जुड़ी हुई है, में गिर जाती है। इस लंबे मार्ग के दौरान ये सतपुड़ा श्रेणी एवं अजंता श्रेणी के मध्य स्थित भ्रंश रेखा का अनुसरण करती है तथा नर्मदा नदी के समान ही भ्रंश घाटी में तीव्र गति से प्रवाहित होती है। इस नदी में अवसाद की मात्रा के अभाव तथा खंभात की खाड़ी की ज्वारीय लहरों के कारण ज्वारनद मुख या एस्चुअरी का निर्माण होता है। आप पढ़े होंगे एस्चुअरी, आपको सुनने को भी मिल जाएगा। एस्चुअरी को ही हम ज्वारनद मुख कहते हैं। ठीक है, 20 नंबर सवाल होगा, हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? ऑप्शन होंगे option number A Shivnath, B Narmada, C Mahanadi, D Son. बीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी महानदी। हीराकुंड जो बांध है वो महानदी पर बनाया हुआ है। आपको बता दें, हीराकुंड बांध उड़ीसा राज्य के संबलपुर जिले में जो महानदी है वहीं पर निर्मित है। विश्व की यह सबसे लंबी बांध है जो कि 4.8 किलोमीटर है। इस बांध से लगभग 10 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जाती है, चूंकि यह बहुत बड़ा बांध बनाया गया है। 21 नंबर सवाल होगा, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग जो कि हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, किस देश से हैं? ऑप्शंस होंगे संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जिसे आप यूएसए कहते हैं, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। 21 का आंसर होगा option number A USA, America. आपको बता दें कि नॉर्मन अर्नेस्ट बारलॉग जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, जिनका जन्म 25 मार्च 1914 ईस्वी को अमेरिका के ओहायो प्रांत में हुआ था, जबकि मैक्सिको उनका कर्म क्षेत्र रहा। उनके द्वारा विकसित गेहूं की उच्च उत्पादकता वाली प्रजातियों में से भारत, पाकिस्तान, मैक्सिको सहित अनेक देशों में गेहूं का उत्पादन दोगुना हो गया। श्री बोरलॉग विश्व के उन सात व्यक्तियों में शामिल हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार, अमेरिकी राष्ट्रपति का मेडल ऑफ फ्रीडम तथा कांग्रेशनल गोल्ड मेडल तीनों ही प्राप्त हुआ है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2006 ईस्वी में इन्हें पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। 22 नंबर सवाल होगा, भिलाई स्टील प्लांट भारत सरकार तथा निम्नलिखित में से किस एक का संयुक्त उपक्रम है? उपक्रम बोल रहे हैं, उपकरण नहीं, गलत मत सुन लीजिएगा, फिर से पढ़ देता हूं। भिलाई स्टील प्लांट भारत सरकार तथा निम्नलिखित में से किस एक का संयुक्त उपक्रम है? ऑप्शंस होंगे रूस, ब्रिटेन, जर्मनी या पोलैंड। आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी रूस। आपको बता दूं, भिलाई स्टील प्लांट की स्थापना पूर्व सोवियत संघ की सहायता से 1955 ईस्वी में छत्तीसगढ़ राज्य, तत्कालिक जो मध्य प्रदेश है, के दुर्ग जिले में भिलाई नामक स्थान पर की गई थी। इस संयंत्र में उत्पादन कार्य 4 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी से प्रारंभ हो गई। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंतर्गत आने वाली यह संयंत्र भारत की सबसे बड़ी स्टील उत्पादन एवं लाभ इस्पात संयंत्र है। तेईस नंबर सवाल होगा, स्वर्ण चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? ऑप्शन होंगे राजमार्ग, बंदरगाह, विद्युत श्रृंखला जिसे आप पावर ग्रिड कहते हैं, पर्यटन चक्र जिसे आप नेटवर्क कहते हैं। आपके ऑप्शंस इसी प्रकार से हैं। जवाब होंगे आपका ऑप्शन नंबर ए, राजमार्ग से संबंधित है। स्वर्ण चतुर्भुज परियोजना का संबंध आपका राजमार्ग से है। आपको बताते चले, देश के आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा एक बृहत यानी बहुत बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना एनएचडीपी आरंभ की गई थी। देश की अब तक की सबसे बड़ी राजमार्ग परियोजना का क्रियान्वयन भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण को सौंपा गया है।
एनएचडीपी के प्रथम चरण के अंतर्गत दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता के चार महानगरों को जोड़ने वाली 5846 किलोमीटर लंबे स्वर्णिम चतुर्भुज गोल्डन क्वाड्रिलेटरल राजमार्ग का निर्माण 1999 में प्रारंभ किया गया तथा 2012 ईस्वी में यह परियोजना पूर्ण निर्मित हुई। 24 नंबर आपका सवाल होगा, भारत में निम्न में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण है? ऑप्शन होंगे कोलकाता, कोच्चि, मुंबई, विशाखापट्टनम। आपका जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कोच्चि। बताते चले, पोत प्रांगण से तात्पर्य वैसे स्थल से है जहां जहाजों का निर्माण एवं मरम्मत कार्य होता है। केरल में मालाबार तट के सहारे कोच्चि शिपयार्ड देश का सबसे बड़ा जो शिपयार्ड है, जहां तेल टैंकर्स, फ्रिगेट, तटरक्षक बल के टोही जहाज, नौसेना के एयरक्राफ्ट कैरियर्स का निर्माण एवं मरम्मत का कार्य होता है। यह शिपयार्ड एक लाख हजार, जिसको आप D W T dead weight tonnage क्षमता के जहाज का निर्माण और एक लाख पच्चीस हजार डी डब्ल्यू टी जहाज का निर्माण कर सकता है। इस शिपयार्ड की स्थापना वर्ष 1972 ईस्वी में की गई थी। वर्तमान में एयरक्राफ्ट कैरियर्स आईएनएस विक्रांत का निर्माण कार्य कोची शिपयार्ड में हो रहा है। सवाल नंबर 25 होगा, निम्न में से कौन विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? ऑप्शन होगा Mount Pinatubo, Mount Kilimanjaro, Mount Taal, Mount Cotopaxi. आपको बताते चले, इसका जवाब होगा option number D, Mount Cotopaxi. सबसे बड़ी चीज बता दें आपको कि जो माउंट पिनाटुबो है ये 1460 मीटर है फिलीपींस देश में। माउंट किलिमंजारो है 5895 मीटर है तंजानिया अफ्रीका, जो, जो, जो कि अफ्रीका में पड़ता है तंजानिया, वहाँ यह अफ्रीका के सबसे ऊंची चोटी में काउंट होता है माउंट किलिमंजारो, जिसकी ऊंचाई 5895 मीटर है। माउंट ताल जिसकी ऊंचाई है 331 मीटर, ये फिलीपींस में है। माउंट कोटोपैक्सी जिसकी ऊंचाई 5911 मीटर है, ये इक्वाडोर में है। सवाल नंबर 26 होगा, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है? एक बार पढ़ लीजिए। डाउन्स क्या है? तो उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है या नहीं है, ये सही है या गलत, ये बताइए। स्टेपिज शीतोष्ण कटिबंध घास का मैदान है या नहीं है, ये सही है या गलत है, ये बताइए।
सेल्वा उष्णकटिबंधीय वन है या नहीं है ये बताइए। टैगा शीतोष्ण कटिबंधीय वन है या नहीं है ये बताइए। इनमें से, इन चारों में से कोई एक गलत है, वही आपको बताने हैं। इसका ऑप्शन नंबर होगा ए, डाउन्स। आपको बता दें कि प्रश्नगत जो विकल्प दिए गए हैं इनमें डाउन्स सुमेलित नहीं है। डाउन्स शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान का विस्तार ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्वी भाग एवं उत्तरी तस्मानिया में पाया जाता है। जो डाउन्स है यहाँ उष्णकटिबंधीय घास का मैदान इसको बताया गया है, ठीक है, जबकि ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, उष्णकटिबंधीय नहीं है। 26 नंबर सवाल पे चलते हैं। निम्न युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें भी वही करना है, जो सुमेलित नहीं है उसे बताना है। आप देख लीजिए, बॉयलिंग झील जो है वो डोमिनिका में है या नहीं है। Five floor, flower, five flower झील मंगोलिया में है या नहीं है। रेड लैंगून झील बोलीविया में है या नहीं है। ग्रेट स्लेव झील कनाडा में है या नहीं है। आपका ऑप्शन जो है सही जवाब के रूप में वो है फाइव फ्लोवर झील मंगोलिया में नहीं है। आपको बता दें कि बॉयलिंग झील डोमिनिका में है, फाइव फ्लोवर झील सिचुआन जो कि एक चीन का प्रांत पड़ता है तो चीन में है, रेड लैगून झील बोलीविया में है ही, ग्रेट स्लेव, स्लेव झील जो है वो कनाडा में है। ठीक है, अगला सवाल 28 नंबर सवाल, बिहार से गुजरने वाला जीटी रोड किसने बनवाया था? ऑप्शंस होंगे इब्राहिम लोदी, बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, शेर शाह सूरी। आपके जवाब होंगे D number option Sher Shah Suri. आपको बता दें शेर शाह सूरी द्वारा सड़क आजम का निर्माण किया गया। इस शब्द का साहित्यिक अर्थ है प्रधान सड़क। 17वीं सदी में इस मार्ग का ब्रिटिश शासकों ने पुनर्निर्माण किया और इसका नाम बदलकर ग्रैंटक रोड कर दिया। अभी यह मार्ग ज़्यादातर उत्तर भारत को जोड़ता है। ब्रिटिश इस मार्ग को लॉन्ग रोड भी कहते हैं। सवाल नंबर 29 होगा, बिहार में जगजीवन राम संसदीय अध्ययन और अनुसंधान संस्थान कहाँ है? ऑप्शन होंगे दरभंगा, पटना, मुंगेर या शिवहर। आपका सही जवाब होगा option number B, Patna. Bihar में जगजीवन राम संसदीय अध्ययन और अनुसंधान संस्थान जो है वो पटना में स्थित है। 30 नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में क्या अप्रत्यक्ष निवेश का साधन है? ऑप्शन होंगे mutual fund, gold ETFs, stocks, अधिमान शेयर। आपसे अप्रत्यक्ष निवेश का पूछा है तो 30 का ऑप्शन नंबर होगा बी, गोल्ड ईपीएस ईटीएफएस, एक प्रकार का अप्रत्यक्ष निवेश है। 31 नंबर सवाल पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? समवर्ती सूची में निम्न में से कौन सा विषय है ये आपको बताना है। ऑप्शन है कृषि, शिक्षा, पुलिस या रक्षा। जवाब होंगे आपके ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची में है। निम्न में से शिक्षा को समवर्ती सूची में रखा गया है। पहले शिक्षा की प्रविष्टि राज्य सूची में थी, किंतु बयालीसवें संसदीय अधिनियम 1976 की धारा सत्तावन द्वारा इसे समवर्ती सूची में रखा गया। कृषि एक पुलिस का उल्लेख राज्य सूची में तथा रक्षा का उल्लेख संघ सूची में किया जाता है। 32 नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित राज्यों के निर्माण का सही अवरोही क्रम बताएं, यानी कि घटते क्रम में लिखना है, ठीक है। तो आपके ऑप्शंस होंगे महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र, राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, हरियाणा, महाराष्ट्र, राजस्थान। सही जवाब होगा option number D, Haryana, Maharashtra, Rajasthan. यानी कि घटते क्रम में सजाना है तो सबसे बाद में किसका हुआ, उसके बाद पहले किसका हुआ, उसके बाद सबसे पहले किसका हुआ, इस प्रकार से। तो सबसे पहले हरियाणा का हुआ 1966 ईस्वी में, महाराष्ट्र का उसके बाद हुआ 1960 ईस्वी में, राजस्थान का सबसे पहले हुआ था 1956 ईस्वी में। चलते हैं अगले सवाल पर। 33 नंबर सवाल होगा, उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति घोषित की गई, प्रधानमंत्री कौन थी उस समय भाई? आपके ऑप्शंस होंगे राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी। ऑप्शन का जो आंसर होगा 33 का वो होगा नरसिम्हा राव, यानी कि नरसिम्हा राव के द्वारा उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति घोषित की गई थी। सवाल नंबर होगा 34, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन होंगे मानव अधिकारों को बेहतर संरक्षण प्रदान करना, मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन करना, राज्य में मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन करना, या उपयुक्त में से सभी। आपको बता दें कि इसका जवाब होगा उपयुक्त में से सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी।
बताते चले, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार मानव अधिकार से तात्पर्य संविधान द्वारा या अंतरजातीय संविदा द्वारा तथा राष्ट्र के न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय जीवन, स्वतंत्रता, समानता एवं व्यक्ति की गरिमा संबंधी अधिकार से है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन मानवाधिकार के संरक्षण तथा मानवाधिकार आयोग का गठन मानवाधिकार के संरक्षण तथा मानवाधिकार के उल्लंघन संबंधी मामलों के जांच करने वाले सलाहकारी संगठन के रूप में किया जा गया है। यह मानवाधिकार से संबंधित सभी मामलों का एक केंद्रीय निकाय है जो मानवाधिकार के संरक्षण, संवर्धन एवं अन्य सभी उपायों को अपनाने के लिए उत्तरदायी है। सवाल नंबर 35 होगा, भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं के संबंध में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन जब हुए उस समय भारत का प्रधानमंत्री कौन था? आपके ऑप्शंस होंगे इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, पीवी नरसिम्हा या बीपी सिंह। पैंतीस का जवाब होगा option number C, PV Narasimha. यानी कि जब पीवी नरसिम्हा प्रधानमंत्री थे उसी समय तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। आपको बताते चले, भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं से संबंधित तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे को पारित किया जाना था। इस समय पीवी नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे। तिहत्तरवां संविधान संशोधन को 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने अपनी स्वीकृति दी और यह 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पूरे देश में लागू हो गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक जो हुआ ये 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत कर दिया गया और 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे को लागू कर दिया गया। 36 नंबर सवाल होगा, हाल ही में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? ठीक है, आपके ऑप्शंस होंगे निर्मल वर्मा, अब्दुल राजाक गुरनाह, टोबियास वोल्फ, तारानाथ शर्मा। 36 का ऑप्शन नंबर होगा आपका बी, जो कि आंसर होगा, यानी अब्दुल रज्जाक गुन गुरनाह। ठीक है, आपको बताते चले, साल 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार उपन्यासकार अब्दुल राजक गुरनाह को दिया गया। स्वीडिश एकेडमी ने पुरस्कार की घोषणा करते हुए कहा कि अब्दुल राजक गुरनाह ने अपनी लेखनी के जरिए उपनिवेशवाद के प्रभावों, संस्कृतियों को लेकर काफ़ी कुछ लिखा है। उन्होंने शरणार्थियों के भाग्य का निर्धारण करने के लिए अपनी अडिग और करुणामयी लेखनी के माध्यम से दुनिया के दिलों में प्रेम पैदा किया है। सैंतीस नंबर सवाल होगा, नेलियोड वासुदेवन नंबूदरी, फिर से नाम देख लेते हैं, नेलियोड वासुदेवन नंबूदरी, जिनका हाल ही में निधन हुआ, किस नृत्य शैली से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस होंगे कथक, कथकली, भरतनाट्यम या कुचिपुड़ी। सैंतीस का जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कथकली से जुड़े हुए थे। आपको बताते चले, नेलियोड वासुदेवन नंबूदरी एक कथकली कलाकार थे। वह केरल के रहने वाले थे। उन्हें केरल की शास्त्रीय कथकली नृत्य नाटक की दुष्ट चुंबड़ाथड़ी भूमिकाओं के जीवंत चित्रण के लिए जाना जाता था। वह संस्कृत और हिंदी पुराणों के विद्वान थे और केंद्रीय संगीत नाटक अकेडमी, केरल संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार, केरल राज्य कथकली पुरस्कार आदि सहित कई पुरस्कारों के प्राप्तकर्ता थे। कथकली केरल के मलयालम भाषी दक्षिण पश्चिम क्षेत्र के एक हिंदू प्रदर्शनी कला है। अड़तीस नंबर सवाल होगा, विश्व शरणार्थी दिवस, वर्ल्ड रिफ्यूजी डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस होंगे 10 जनवरी, 12 मार्च, 20 जून, 20 अप्रैल। जवाब होंगे ऑप्शन नंबर सी, 20 जून। विश्व भर के शरणार्थियों की शक्ति और दृढ़ निश्चय एवं उनके प्रति सम्मान को स्वीकृति देने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रतिवर्ष 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस के रूप में आयोजित किया जाता है। इस दिन के आयोजन का प्राथमिक उद्देश्य विश्व भर में आम जनमानस के बीच शरणार्थियों की स्थिति के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। यह दिवस सामान्यतः उन लोगों के प्रति समर्पित है जिन्हें प्रताड़ना, संघर्ष और हिंसा की चुनौतियों के कारण अपना देश छोड़कर बाहर भागने को मजबूर होना पड़ता है। उनचालीस नंबर सवाल होगा, भारत की पहली केंद्रीय औषधि प्रयोगशाला सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी किस राज्य में स्थापित की गई थी? ऑप्शन होंगे आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश। आपके जवाब होंगे ऑप्शन नंबर डी यानी हिमाचल प्रदेश। बता दें कि केंद्रीय औषधि प्रयोगशाला सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी कसौली मानव उपयोग के लिए इम्यूनिटी इम्यूनोबायोलॉजिकल, जिसे आप टीके के रूप में ले सकते हैं या एंटीसेरा के रूप में ले सकते हैं, के परीक्षण के लिए राष्ट्रीय नियंत्रण प्रयोगशाला है, जो कि हिमालय प्रदेश में, सॉरी हिमालय प्रदेश नहीं, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हाल ही में केंद्र सरकार ने दो प्रयोगशालाओं की स्थापना की है, जिनमें एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र एनसीसीएस है पुणे में, और दूसरी राष्ट्रीय पशु जैविक प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईएबी हैदराबाद में केंद्रीय औषधि प्रयोगशाला सीडीएल के रूप में है। चालीस नंबर सवाल होगा, बिहार में धार्मिक जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से कौन से समुदाय का जनगणना प्रतिशत सबसे न्यूनतम है? ऑप्शन होगा ईसाई, सिख, इस्लाम या बौद्ध। ऑप्शन होगा जो कि आंसर के रूप में होगा ऑप्शन नंबर डी बौद्ध। बताते चले, धार्मिक जनगणना 2021 के अनुसार बिहार में बौद्ध धर्म को मानने वालों की संख्या कुल जनसंख्या का 0.02% है, जबकि ईसाई धर्म मानने वाले लोगों की संख्या 0.12% है। उसी प्रकार से सिख धर्म को मानने वाले की संख्या 0.2% है और मुस्लिम 16.87% है। बिहार में सबसे अधिक हिंदू 82.69% है। इकतालीस नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में से किसने बिहार की पहली महिला डीएफओ के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शन होगा लतिका यादव, रुचि सिंह, अरुणिता चौधरी, प्रेरणा सिंह। जवाब होगा option number B Ruchi Singh. Ruchi Singh Bihar की पहला, पहली महिला डीएफओ बनी है। बयालीस नंबर सवाल होगा, 24 घंटे महिलाओं की सहायता के लिए बिहार पुलिस ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? सवाल फिर से देख लीजिए, 24 घंटे महिलाओं की सहायता के लिए बिहार पुलिस ने कौन सी ऐप लॉन्च की है? ऑप्शन होंगे शक्ति ऐप, महिला शक्ति, पुलिस दीदी, नारी 24 इंटू सेवन। बयालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पुलिस दीदी। बताते चले, बिहार पुलिस ने 24 घंटे महिलाओं की सुरक्षा सहायता के लिए पुलिस दीदी नाम का ऐप लॉन्च किया है। 43 नंबर सवाल होगा, बिहार के किस जगह पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर खोला जाएगा? बिहार में कौन से जगह पर पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर खोला जाएगा, ये सवाल है। ऑप्शन है पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर या हाजीपुर।
आंसर होंगे ए नंबर ऑप्शन, पटना में। बताते चले, बिहार में पटना विश्वविद्यालय में 6.9 करोड़ के लागत से पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर स्थापित किया जाएगा। बिहार की दे, देश में कुल 18 पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर खोले जाएंगे। आपको फिर से इसके बारे में बता दें कि जो बिहार है, बिहार में जो पटना विश्वविद्यालय है उसमें 6.9 करोड़ के लागत से पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर स्थापित किया जाएगा। बिहार को लेकर देश में कुल 18 पॉपुलेशन रिसर्च सेंटर खोले जाएंगे। समझ गए। चौवालीस नंबर ऑप्शन आंसर सॉरी सवाल होगा, भिखारी ठाकुर पुरस्कार 2021 के लिए किन्हें चुना गया है? भिखारी ठाकुर पुरस्कार 2021 के लिए किन्हें चुना गया है? ऑप्शन होंगे भगवती प्रसाद द्विवेदी, रितेश दुबे, भवानी प्रसाद पांडे, अजीत मिश्रा। चौवालीस का ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा, भगवती प्रसाद द्विवेदी। भिखारी ठाकुर पुरस्कार भोजपुरी भाषा में उपलब्धि प्राप्त व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। 2021 के लिए भगवती प्रसाद को इस पुरस्कार के लिए चुना गया है। 45 नंबर सवाल, बिहार में महादलित आवास भूमि योजना के तहत भूमिहीन आवासहीन महादलित को कितना डिसमिल भूमि उपलब्ध कराने का प्रावधान है? 45 का ऑप्शन होगा 2 डेसिमल, 3 डेसिमल, 4 डेसिमल या 5 डेसिमल। 45 का जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 4 डेसिमल। आपको बता दें कि महादलित आवास भूमि योजना के तहत महादलित को चिन्हित करके 3 डिसमिल का जमीन उपलब्ध कराया गया है। देखिए कहीं कहीं इसके बारे में आपको बता दें 4 डिसमिल भी मिल जाता है, 3 डिसमिल भी मिल जाता है, लेकिन जहाँ तक हमें बात है पता है 3 डिसमिल का है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका जो होगा ना वो होगा बी नंबर ऑप्शन सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 46 नंबर सवाल पर। भारत की महान दीवार ग्रेट वॉल ऑफ इंडिया और दुनिया की दूसरी सबसे लंबी दीवार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? आपके ऑप्शंस होंगे मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात। 46 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान में। बताते चलें, कुंभलगढ़ जिसे भारत की महान दीवार के रूप में भी जाना जाता है, यह संस्थान राज्य के उदयपुर के पास अरावली पहाड़ियों की सीमा पर एक किला है। यह चीन की महान दीवार के बाद दुनिया की दूसरी सबसे लंबी दीवार है। 47 नंबर सवाल होगा, ऑस्कर 2022 में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला? आपके ऑप्शंस होंगे King Richard, Coda, the windshield wiper, best Belfast. सैंतालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कोडा। आपको बताते चलें, ऑस्कर 2022 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड कोडा को मिला है। साल 2021 में रिलीज हुई फिल्म कोडा एक ऐसे परिवार की कहानी है जिसमें लोग सुन नहीं सकते हैं। 48 नंबर सवाल होगा, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार निम्न में से किसे प्रदान किया जाएगा? आपके ऑप्शंस होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। 48 का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बता दें आपको कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पहला लता दीनानाथ पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। पीएम को ये पुरस्कार 24 अप्रैल को लता मंगेशकर के पिता मास्टर दीनानाथ मंगेशकर की 80वीं पुण्यतिथि के मौके पर प्रदान किया जाएगा। मास्टर दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार का उद्देश्य संगीत, नाटक, कला और सामाजिक कार्य के क्षेत्र में दिग्गजों को सम्मानित करना है। उनचास नंबर सवाल होगा, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, international day of human space flight, निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस होंगे 10 जनवरी, 12 अप्रैल, 18 मई, 20 अगस्त। आपको बताते चलें कि इसका जो ऑप्शन नंबर बी होगा ये आंसर सही होगा, यानी 12 अप्रैल को ये मनाया जाता है। बता दें हर साल मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, international day of human space flight, 12 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन 1961 में यूरी गागरिन की ऐतिहासिक अंतरिक्ष यात्रा की वर्षगांठ के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अप्रैल 2011 में 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया था। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में अंतरिक्ष के योगदान की फिर से पुष्टि करना है। 50 नंबर सवाल होगा, हाल ही में किस देश ने हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक ने परीक्षण किया है? ऑप्शन होगा इजराइल, भारत, चीन या रूस। आपको बता दें कि इसका ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो होगा सही जवाब भारत, यानी कि भारत ने हेलिना गाइडेड मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। आपको बता दें भारत ने राजस्थान के पोखरण रेंज में दुनिया के सबसे उन्नत टैंक रोधी हथियारों में से एक हेलिना गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है।
इस मिसाइल को एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ALH से लॉन्च किया गया था। डीआरडीओ के मुताबिक हेलिना सिस्टम में दिन एवं रात हर मौसम में हिट करने की क्षमता है। यह पारंपरिक एवं विस्फोटक प्रतिक्रियाशील कवच के साथ दुश्मन के टैंकों को मार गिरा सकती है। इक्यावन नंबर सवाल होगा, जिस प्रघटना ने प्रकाश के अनुप्रस्थ स्वरूप को स्थापित किया वह प्रघटना क्या है? ऑप्शन होंगे परावर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन या ध्रुवीकरण। आपका जो होगा इक्यावन का डी नंबर ऑप्शन सही होगा, ध्रुवीकरण। बताते चले, वह अद्भुत घटना जो प्रकाश को अनुप्रस्थ प्रकृति प्रदान करती है ध्रुवीकरण कहलाती है। चूंकि ध्रुवक के साथ इसकी क्रिस्टलीय संरचना धुरी के सापेक्षिक दिग्विन्यास के तुरली, तुरमली क्रिस्टल से गुजरने के कारण ध्रुवीय प्रकाश की तीव्रता परिवर्तित होती है, इसलिए प्रकाश के अनुप्रस्थ तरंगें अंतर्विष्ट होनी चाहिए। अनुप्रस्थ तरंगे वे तरंगे हैं जो प्रसरण की दिशा के लंबवत दोलायमान होती हैं। बावन नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ रक्त द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है? ऑप्शन होगा फेफड़ों और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, यकृत या गुर्दे द्वारा डिटॉक्सिफो-, डिटॉक्सिफाई या हटाए जाने वाले अपशिष्ट उत्पाद, पाचन क्रिया से पोषक तत्व या उपयुक्त सभी। बावन का आपका ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो होगा सही, यानी इनमें से सभी। रक्त फेफड़ों और शरीर के बाकी हिस्सों के बीच ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस सहित कई पदार्थ को स्थानांतरित करती हैं। पाचन तंत्र से पोषक तत्व यकृत या गुर्दे द्वारा डिटॉक्सिफाई या हटाए जाने वाले अपशिष्ट उत्पाद ग्रंथियों से हार्मोन कोशिकाओं और त्वचा से गर्मी जो शरीर के तापमान और विनियमित करने में मदद करती है। तिरपन नंबर सवाल होगा, क्लोरोफिल क्या होता है? ऑप्शन है सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम या मैग्नीज। ठीक है, तिरपन का ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो होगा सही जवाब, यानी कि मैग्नीशियम। आपको बता दें कि केंद्रीय परमाणु के अंतर्गत समन्वयित पर्णहरित अणु की मूल संरचना, पर्णहरित को ही आप क्लोरोफिल कहते हैं, मूल संरचना एक पारफाइरिन रिंग है। यह संरचना जो है इसमें हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाले हेम समूह के समान है। अंतर केवल इतना है कि हेम का केंद्रीय परमाणु आयरन है, जबकि पर्णहरित का केंद्रीय परमाणु मैग्नीशियम है। इसकी खोज 1906 ईस्वी में की गई थी। यह पहला अवसर था जब सजीव ऊतकों में मैग्नीशियम का पता लगाया गया था। सवाल नंबर चौवन होगा, शहद जिसमें शक्कर को उच्च सांद्रता पाई जाती है सड़ता नहीं है, क्यों नहीं सड़ता है? क्योंकि ऑप्शन होंगे आपके चार, इन्हीं में से बताना है। शहद में ऑक्सीजन का अभाव रहता है, अतः जीवाणु सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह पाते। बी नंबर ऑप्शन होगा, इनमें प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो जीवाणु के आक्रमण को रोक देते हैं। सी नंबर ऑप्शन होगा, उच्च परासरणीय सामर्थ्य के घोल से पानी निकल जाते के कारण जीवाणु सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह पाते। डी कोई विकल्प सही नहीं है, आपको बताना है। तो चौवन का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, उच्च परासरणीय सामर्थ्य के घोल से पानी निकल जाने के कारण जीवाणु सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह पाते। पचपन नंबर सवाल होगा, अच्छा इसके बारे में बता भी दें चौवन के बारे में। शर्करा के अधिक परासरणीय और निर्जलीकरण अभावों के कारण जीवाणु शर्करा के अधिक संकेंद्रण में वृद्धि नहीं करते। शर्करा चाहे ठोस रूप में हो या जलीय रूप में हो, यह अपने संपर्क में आने वाले खाद्य उत्पाद की शर्करा की मात्रा को संतुलित करने का प्रयास करती है। इसमें खाद्य पदार्थ के वे उपलब्ध जल की मात्रा को बाहर निकालने और पदार्थ के रूपांतरित भाग में शर्करा के अणुओं को सम्मिलित करने की क्षमता होती है। परिणाम स्वरूप जल की कमी वाला उत्पाद जल सक्रिय, जिसको आप ए डब्ल्यू के नाम से जानते हैं, कि कमी वाला उत्पाद कहलाता है, जो अनबाइंड का मापक है। अतः सूक्ष्म जीवों के अस्तित्व और विकास के लिए खाद्य पदार्थ में मुक्त जल अणुओं की उपलब्धता अनिवार्य है। शर्करा के अन्य जीवाणुरोधी प्रक्रमों में जीवाणुओं की एंजाइम गतिविधि में बाधा डालना और इसके डीएनए की आणविक संरचना को कमजोर करना शामिल है। आपका सवाल नंबर पचपन होगा, कम तापमान पर सीसा निम्नलिखित में से किस रूप में बर्ताव करता है?
आपके ऑप्शंस होंगे अर्धचालक, श्रेष्ठ चालक, विद्युत रोधक जिसे आप पृथक काशी कहते हैं, या चालक। पचपन का ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो होगा सही जवाब, यानी कि श्रेष्ठ चालक। सीसा जिसे आप लेड कहते हैं 7.2 केल्विन के निम्न तापमान पर पारगम्य पारगमन की अतिचालक अवस्था दर्शाता है। यह खोज 1913 में की गई थी। इस तापमान पर, जिसे क्रांतिक तापमान के रूप में जाना जाता है, शीशे की विद्युत प्रतिरोधकता जीरो यानी कि शून्य होती है। परागमन इतनी जल्दी और पूर्ण होता है कि यह पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं का परागमन प्रतीत होता है। इस अतिचालक अवस्था का वर्णन बीसीएस सिद्धांत द्वारा किया जाता है। छप्पन नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक पॉलीमर है? ऑप्शन होगा बेकेलाइट, नाइलॉन, पॉलीथीन, स्टार्च। आपको बताते चलें कि संतावन का जो सी नंबर ऑप्शन होगा पॉलीथीन, ये होगा सही जवाब। छोटी आंत की आंतरिक भित्तियों में उंगली के समान हजारों उपद्रवियां होती हैं, जिसे विली यानी कि एक वचन में विलस कहते हैं इसको। विली पाचित भोजन के अवशोषण में वृद्धि करता है। प्रत्येक विलस में अपनी सतह के निकट पतले और छोटी रक्त वाहिनियों का एक जला हुआ नेटवर्क होता है। विली की सतह पाचित खाद्य सामग्रियों को अपशिष्ट करती है। अंठावन नंबर सवाल होगा, सॉरी संतावन नंबर सवाल देखते हैं पहले। कौन से अंग का पर उंगली, कौन से अंग पर जो उंगली है ना के समान उभरी हुई संरचनाएं होती है जिन्हें दीर्घरोम तथा रसांकुर कहते हैं। तो संतावन का ऑप्शन नंबर जो सी होगा ये होगा आपका आंसर, छोटी आंत। ठीक है, बड़ी आंत, छोटी आंत, मूत्राशय या पेट, ये ऑप्शंस थे आपके। इनमें से छोटी आंत जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन। ठीक है, अंठावन नंबर सवाल, निम्न में से कौन एक सदिश मात्रा नहीं है? त्वरण, विद्युत धारा, बल या संवेग। अंठावन का ऑप्शन नंबर जो होगा वो होगा बी सही जवाब, यानी कि विद्युत भार। आपको बताते चले कि भौतिक राशि के लिए सदिश राशि का प्रयोग किया जाता है, इसकी मात्रा और दिशा पर्याप्त नहीं होती। राशि को सदिश के संकलन नियमों का भी अवश्य पालन कर, करना चाहिए। विद्युत धारा एक अदिश राशि है, यह धनात्मक आवेश की प्रवाह दिशा का प्रतिनिधित्व करती है, लेकिन इसे अदिश राशि के रूप में प्रस्तुत किया जाता है क्योंकि धारा अदिश संकलन के नियम का पालन करती है तथा अदिश संकलन के नियमों का पालन नहीं करती। इसका कारण यह है कि धारा वहन करने वाले तारों के मध्य का कोण परिपथ के कुल धारा को प्रवाहित नहीं करता।
उनसठ नंबर सवाल होगा, वाहनों को सुरक्षित मोड़ लेने के लिए आवश्यक केंद्रीय बल प्रदान करने हेतु किसी घुमावदार सड़क के बाहरी किनारों को आंतरिक किनारे से ऊपर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस होंगे ढालू सड़क, जिसे आप कह सकते हैं ढालू सड़क कहना है, या इसे आप सड़क की बैकिंग कह सकते हैं, सड़क की कॉर्नरिंग कह सकते हैं, या सड़क की ऊंचाई करना कह सकते हैं, या आप इसे कह सकते हैं कि सड़क की टेपरिंग करना कह सकते हैं। आप बताएं आपके ऑप्शन को। उनसठ का ऑप्शन नंबर होगा ए, ढालू सड़क या सड़क की बैकिंग। आपको बता दें कि वाहनों को सुरक्षित रूप से मोड़ने हेतु आवश्यक केंद्राभिसारी बल प्रदान करने के लिए आंतरिक किनारे के ऊपर घुमावदार सड़क का बाह्य किनारा ऊपर की ओर उठा होता है और घुमावदार सड़क को बैकिंग ऑफ रोड्स कहते हैं। यदि एक कार समतल पर है को कार लगाने वाला क्रियाशील बल है, उसका भार mg जिसको मिलीग्राम कह सकते हैं, कार के नीचे की ओर खींचता है और सड़क के कारण सामान्य बल N जो कि कार्य के ऊपर की ओर खींचता है, ये दोनों बल ऊर्ध्वाधर दिशा में कार्य करते हैं और इसमें कोई क्षैतिज घटक नहीं होता। यदि घर्षण नहीं है तो कार को एक वृत्ताकार पथ की गति करने हेतु आवश्यक केंद्रीय अभिसारी बल की आपूर्ति करने वाला बल नहीं होगा। इस प्रकार कार किसी भी नीति से नहीं घूम सकती। साठ नंबर सवाल होगा, समभारिक क्या होते हैं? ऑप्शन होंगे ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान होती है लेकिन परमाणु द्रव्यमान भिन्न होता है, ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या भिन्न होती है लेकिन द्रव्यमान समान होते हैं, ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या भिन्न और द्रव्यमान भी भिन्न होती है, या ऐसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान और द्रव्यमान भी समान होते हैं। साठ का होगा ऑप्शन नंबर बी सही जवाब। ऐसे तत्व जिनके परमाणु संख्या भिन्न लेकिन द्रव्यमान समान होते हैं उसे समभारिक कहते हैं। आपको बताते चले कि आइसोबार विभिन्न रासायनिक तत्वों के परमाणु हैं जिनके केंद्रण की संख्या समान होती है। तदनुसार आइसोबार की परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या भिन्न होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या समान होती है। आइसोबार की श्रृंखला का एक उदाहरण आपको हम दिखा रहे हैं जो जिसमें 40S, 40CI, 40AR, 40K और 40CA हो सकता है।
सभी केंद्रकों में 40 न्यूक्लियॉन होते हैं, हालांकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न-भिन्न हो सकती है। इकसठ नंबर सवाल होगा, निम्नलिखित में से किसे चादर के आकार में परिवर्तित नहीं किया जा सकता? ऑप्शन होगा सोना, चांदी, पोटेशियम, एल्यूमिनियम। इकसठ का ऑप्शन नंबर जो होगा सी सही जवाब होगा। इकसठ का ऑप्शन नंबर जो सी है वो सही जवाब होगा पोटेशियम। आपको बताते चलें कि वे पदार्थ जिन्हें पीट कर पतली परतों में परिवर्तित किया जा सकता है आघात वर्ध कहलाते हैं या आघात वर्धनीय पदार्थ कहलाते हैं। अधिकांश धातु आघात वर्ध होते हैं। सोना और चांदी सर्वाधिक आघातवर्ध धातुएं हैं। इसके बाद सूची में एल्यूमिनियम और तांबे का स्थान आता है। सोडियम और पोटेशियम मुलायम धातु हैं जिन्हें चक्कू से काटा जा सकता है। बासठ नंबर सवाल होगा, मिनी माता रोग एक तंत्रिका विकार है जो किस चीज से ग्रसित मछली के सेवन से होता है? आप बता सकते हैं। ऑप्शन होगा लोहा, पारा, सीसा या निकेल। आपका बासठ नंबर जो सवाल है इसका होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पारा। पारा से ग्रसित जो मछली होगा अगर आप उसे खाइएगा तो मिनी माता नाम का एक रोग है जो कि आपको हो जाएगा। आपको बताते चले, मिनी माता रोग तीव्र पारा विषाक्तता के कारण होने वाला एक तंत्रिका विषाक्त संरक्षण है। एटैक्सिया, हाथ और पैर का सुन्न होना, मांसपेशियों का कमजोर होना, दृष्टि क्षमता में काफ़ी कमी और सुनने तथा बोलने की क्षमता में काफ़ी कमी इत्यादि इसके लक्षण में शामिल है। इस रोग का नामकरण जापान के कुमामो प्रांत में स्थित मिनीमाता शहर का नाम पर किया गया था, जहां इसकी खोज सर्वप्रथम 1956 में की गई थी। तिरसठ नंबर सवाल होगा, सेंटीग्रेड माप जिसको स्केल कहते हैं, जिसमें मापा जाता है डिग्री सेल्सियस, वो नहीं, सेंटीग्रेड माप स्केल का आविष्कार कौन है? आपके ऑप्शंस हैं एंडर्स, केल्विन, डैनियल गैब्रियल, जिसको डैनियल गैब्रियल फ़ारेनहाइट कहते हैं, ठीक है, विलियम थॉम्सन। तिरसठ का जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो होगा इसका आंसर, यानी कि एंडर्स। सेंटीग्रेड जो स्केल है इसका माप एंडर्स ने आविष्कार किया था या खोज किया था कह सकते हैं। दोनों में थोड़ा सा फर्क है जो कि एक बहुत बड़ा फर्क बन जाता है। चलिए आपको बताते चलें, स्वीडिश खगोल शास्त्री जो एंडर्स सेल्सियस थे, इन्होंने सेल्सियस के बारे में 1742 ईस्वी में पता लगाया। सेल्सियस तापमान पैमाने का इन्होंने आविष्कार किया।
उसके द्वारा आविष्कृत सेल्सियस पैमाने में समुद्र तल के वायु दाब पर शुद्ध जल के हिमांक 0 डिग्री सेल्सियस और क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस के मध्य 100 डिग्री होती है। सेल्सियस शब्द को 1948 में भार और माप पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में अपनाया गया था। चौंसठ नंबर सवाल पर चलते हैं। कहता है एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है? आपके ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे, कुछ इस प्रकार से आपके ऑप्शन है, बताएं। तो चौंसठ का जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी आपका जो है वो आंसर होगा, यानी ten to the power minus seven centimetre. आपको बता दें कि नैनोमीटर लंबाई मापने की इकाई है जो एक मीटर के दस के पावर माइनस नौ के बराबर होती है। एक नैनोमीटर के का मतलब होता है one into ten to the power minus nine metre. एक मीटर का मतलब होता है सौ centimetre. Ten to the power nine minus nine metre का मतलब होता है ट्वेल्व के power two into ten to the power minus nine centimetre, यानी ten to the power minus seven centimetre. आपको ले चलते हैं अगले सवाल पर। पैंसठवां नंबर सवाल होगा, क्या मुख्य कारण है कि एक आंख की अपेक्षा दो आंखों का होना अधिक उपयुक्त है? आपके ऑप्शंस होंगे, दो आंखों के कारण रंग आसानी से पहचाने जा सकते हैं, दो आंखों के कारण हम अंधेरे व हल्के प्रकाश में आसानी से देख सकते हैं, इसी कारण मोजेक विजन द्वारा मनुष्य देख सकता है, इस कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। अब बताइए, ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे। तो पैंसठ नंबर सवाल है, इसका ऑप्शन जो होगा वो होगा डी नंबर सही जवाब, यानी इस कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। दो आंखों के होने से प्रतिबिंब की असमित सटीक होती है, यानी कि असमित मतलब सीमित क्षमता जो है वो एक सटीक क्षमता होती है, इसी कारण से दूरी व गहराई का एहसास होता है। छियासठ नंबर सवाल होगा, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? आप बता सकते हैं तीन सौ दस डिग्री, नाइन्टी एट पॉइंट चार डिग्री, छत्तीस दशमलव नौ डिग्री, इकतीस दशमलव पाँच डिग्री। अड़सठ नंबर सवाल का जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी छत्तीस दशमलव नौ डिग्री जो है ये आपका जवाब हो जाएगा।
आपको बता दें कि सेल्सियस पैमाने को पहले सेंटीग्रेड पैमाने कहा जाता था। इसमें हिमांक को जीरो डिग्री बताया जाता है और द्रव्यमानांक को सौ डिग्री बताया जाता है। आ, मानव शरीर का सामान्य जो तापमान होता है ninety sorry thirty six point nine degree Celsius होता है। सड़सठ नंबर सवाल पर चलते हैं। सड़सठ नंबर सवाल होगा, जब समताप मंडल में ओजोन का अवक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर पतित विकिरण की तरंगदैर्ध्य कितनी होती है? आपको ऑप्शंस दिख रहे होंगे, बताएं। मैं आपको बताता हूं, सड़सठ का बी नंबर जो ऑप्शन होगा वो होगा सही जवाब, ten to the power minus seven M. आपको बता दें कि जब समताप मंडल में ओजोन का अपक्षय होता है तो पृथ्वी के धरातल पर पतित विकिरण की तरंगदैर्ध्य सौ एन एम होती है। एक एन एम में one point zero into ten to the power minus nine M होता है। उसी प्रकार से सौ एन एम में जो होगा ten to the power minus seven M होता है। अड़सठ नंबर सवाल है, निम्नलिखित में विश्व यानी कि यूनिवर्स में कौन सर्वप्रथम या सर्वाधिक, सॉरी सर्वप्रथम ना, सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है? Hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon. सर्वप्रथम मतलब सबसे पहले और सर्वाधिक मतलब सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो अड़सठ नंबर सवाल का जो जवाब होगा वो होगा option number A, hydrogen. Hydrogen जो है सबसे अधिक पाया जाता है, ठीक है। आपको बता दें कि भाई वैसे तो वायुमंडल में हाइड्रोजन 0.01% ही पाया जाता है, लेकिन यूनिवर्स में सर्वाधिक मात्रा में है ये, क्योंकि वायुमंडल 400 किलोमीटर के ऊपर ब्रह्मांड अनंत है, हल्का होने के कारण सबसे ऊपर हाइड्रोजन गैस ही पाया जाता है। उनहत्तर नंबर का सवाल होगा, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है। ऑप्शन बताया रहा है किस किस चीज का बताना है आपको, ठीक है। लोहा, क्रोमियम, यशद और कार्बन, लोहा, टिन, मैग्नीशियम, यशद, लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज, मैग्नीज और निकेल, लोहा, निकेल, यशद और टिन। उनहत्तर नंबर सवाल का होगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही जवाब होगा, लोहा, क्रोमियम, मैग्नीज और कार्बन। सत्तर नंबर सवाल होगा, भारी पानी वह पानी होता है जो, ऑप्शन बता दिया है, ऑप्शन देखें, जिसका तापमान चार डिग्री सेल्सियस पर स्थित रखा जा सकता है, जिसमें कैल्शियम और पोटेशियम के विलय लक्षण होते हैं, जिसमें हाइड्रोजन तथा हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है, जिसमें ऑक्सीजन का स्थान उसका आइसोटोप ले लेता है।
सत्तर का ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो होगा आपका आंसर, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है। बता दें, भारी पानी वह पानी होता है जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है। भारी जल हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटीरियम के ऑक्साइड को कहते हैं। ठीक है, अगला सवाल इकहत्तर नंबर होगा, अस्थि एवं दंत निर्माण हेतु निम्नलिखित में से किन की आवश्यकता होती है? आपके ऑप्शंस होंगे सोडियम और पोटेशियम, दूसरा ऑप्शन होगा लौह और कैल्शियम, तीसरा ऑप्शन होगा सोडियम और कैल्शियम, चौथा ऑप्शन होगा कैल्शियम और फास्फोरस। इकहत्तर का जो है ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो होगा सही जवाब, कैल्शियम और फास्फोरस। बता दें आपको कि अस्थि एवं दंत निर्माण हेतु कैल्शियम और फास्फोरस की आवश्यकता होती है। इनमें कैल्शियम और फास्फोरस संचित रहता है, जो आवश्यकता पड़ने पर समय समय पर शरीर को उपलब्ध होता है। बहत्तर नंबर सवाल होगा, मानव शरीर में क्षुद्रांत के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही ह्रासवान क्रम है? आपका ऑप्शन होगा मध्यांत ग्रहणी शेषांत्र, शेषांत्र ग्रहणी मध्यांत्र, मध्यांत्र शेषांत्र ग्रहणी, शेषांत्र मध्यांत्र ग्रहणी। बहत्तर का ऑप्शन नंबर डी होगा सही जवाब, शेषांत्र मध्यांत्र ग्रहणी। व्याख्या बता दें आपको कि छोटी आंत आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। ठीक है, कौन सा है भाई? तो ये इकहत्तर नंबर सवाल नहीं है, ये बहत्तर नंबर सवाल है। ठीक है, आपको बता दिया गया है कि इसका जो ऑप्शन नंबर डी है शेषांत्र मध्यांत्र और ग्रहणी है, ये सही होगा। आपको बता दें कि छोटी आंत आहार नाल का सबसे लंबा भाग है, इसमें संपूर्ण पाचन की क्रिया होती है। इसका प्रारंभिक भाग यू की तरह मुड़ा हुआ होता है जो ग्रहणी कहलाता है। इसके अन्य दो भाग मध्यांत्र और शेषांत्र में विभेदन होता है। तिहत्तर नंबर सवाल होगा, विटामिन डी में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? आपके ऑप्शन होंगे एस्कॉर्बिक अम्ल, कैल्सीफेरॉल, फॉलिक अम्ल और रेटिनॉल। तिहत्तर का ऑप्शन नंबर जो बी है वो होगा सही जवाब, कैल्सीफेरॉल। आपको बताते चले कि विटामिन डी के दो प्रमुख प्रकार हैं, विटामिन डी टू आर्गोकैल्सीफेरॉल, जिसे आप कहते हैं डी टू को आर्गोकैल्सीफेरॉल ही कहते हैं, ठीक है, और विटामिन डी थ्री जो है जिसको आप कोलेकैल्सीफेरॉल कहते हैं। मानव शरीर में मिलने वाला कैल्सीट्राइऑल विटामिन डी का सक्रिय रूप है। चौहत्तर नंबर सवाल होगा, अलसी किसका प्रचुर स्रोत है? विटामिन सी, ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का, या आवश्यक अमीनो अम्ल का, या प्रतिऑक्सीडेंट्स का?
आपको बता दें कि अलसी जो है वो चौहत्तर का हो जाएगा बी नंबर आपका ऑप्शन, जो कि होगा ओमेगा थ्री वसीय अम्ल। अलसी या तीसी एक तिलहन एवं रेशेदार फसल है। इसके बीज सॉरी बीज में बीज से तेल निकाला जाता है, जिसका प्रयोग वार्निश बनाने में, रंग बनाने में, साबुन, पेंट तैयार करने में किया जाता है। इसके तेल का यह विशेष गुण है कि वायु के संपर्क में रहने के कुछ समय बाद यह ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। इसमें ओमेगा थ्री वसीय अम्ल प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो रक्त में शर्करा को नियंत्रित करने का कार्य करती है। अलसी में लिग, लिग्नेंस एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो कैंसर, डायबिटीज़, हार्ट प्रॉब्लम के रिस्क को कम करने में मदद करता है। आज का पचहत्तरवां सवाल और अंतिम सवाल है, अगर अग्नाशय में खराबी हो तो क्या होगा? आपके ऑप्शंस हैं, पाचन क्रिया ठीक नहीं होगी, बी नंबर ऑप्शन होगा इंसुलिन और ग्लूकागॉन नहीं बनेगा, सी नंबर ऑप्शन है रक्त निर्माण बंद हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन है रक्तचाप बढ़ जाएगा। पचहत्तर का आपका ऑप्शन नंबर जो होगा बी, वो होगा सही जवाब, यानी इंसुलिन और ग्लूकागॉन नहीं बनेगा। आपको बता दें अग्नाशय मानव शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि है। यह एक मिश्रित ग्रंथि है। इसके एक भाग लैंगरहैंस की द्वीपिका के अल्फा कोशिका से ग्लूकेगॉस, बीटा कोशिका से इंसुलिन और गामा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन निकलता है। अगर अग्नाशय में खराबी आ जाए तो हार्मोन का स्राव बंद हो जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपका इस वीडियो के बारे में कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट करना ना भूलें। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, शेयर करते रहिए और पढ़ते रहिए। साथ ही अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि सभी आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।